देखो, किसी भी सीरियस और रियल इंसिडेंट पे बनी फ़िल्म के बारे में कुछ भी बुरा बोलना नहीं चाहिए, लेकिन मैं बोलूँगा। So welcome to thediaryofwestbengal। निकाह करोगे? तो मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ कि मैं कोई कुत्ता नहीं हूँ और मैदे की बिस्किट मैं नहीं खाता। और सुबह सुबह मैंने पता नहीं क्यों इस मूवी के डायरेक्टर का एक इंटरव्यू देखा जो कि मराठी में था, और मैं मूवी के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया क्योंकि मुझे पता चला इस बंदे ने इस मूवी के लिए तीन महीने वेट किया है, क्योंकि सेंसर इस मूवी को पास ही नहीं कर रहा था। अच्छा होता पास ना किया होता।
जो फैसला करेगा मुसलमान करेगा।
मैं एक्साइट होके चला गया कि मुझे देखने के लिए मिलेगी कश्मीर फाइल्स, लेकिन मुझे सस्ती केरला स्टोरी देखने के लिए मिल गई। तो कहानी है बांग्लादेश की सुहासिनी की, जो कि एक हिंदू माइनॉरिटी है बांग्लादेश में, जिसे कि भारत में आना है। तो इसी कारण वो कैसे भारत में आती इलीगली और बाद में किस तरह की स्टोरी हमें प्रेजेंट की जाती है, जो कि मुझे लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा फिक्शनल है, क्योंकि कुछ ऐसा रियल नहीं है। मतलब जो सुहासिनी की स्टोरी है उसके बारे में बता रहा हूँ मैं, क्योंकि जो कुछ भी west bengal में हो रहा है वो एक अलग स्टोरी है और उसके बारे में मैं कुछ भी बात नहीं करना चाहता, क्योंकि एक गंदी पॉलिटिक्स है। क्योंकि आगे सुहासिनी के साथ क्या हुआ ये शायद किसी को भी पता नहीं होगा, क्योंकि ऐसी बहुत सारी स्टोरी है, बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं जो कि हिंदू है, भारत में आना चाहते हैं, बाद में क्या होता है ये किसी को भी कुछ भी पता नहीं है। लेकिन मूवी की बात करें तो मूवी में बहुत ज़्यादा घटिया डायलॉग है, बहुत ही ज़्यादा क्रिंजी सीन है, मतलब जो इमोशनल सीन्स है उस पर मुझे हंसी आ रही थी, इतना ज़्यादा मूवी का मजाक बनाया उन्होंने। और मूवी के एक एक सीन में, एक एक फ्रेम में जिस तरह की क्रिंजीनेस है ना, वो मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। और मूवी जितना ज़्यादा डार्क दिख रही है उतना ज़्यादा नहीं है, क्योंकि मुझे लगा था कि ये सर्टिफिकेट मिला है, सेंसर का इसमें हाथ है, तो कुछ तो होगा मूवी में देखने लायक, लेकिन कुछ भी नहीं था। So yes, this is fucking disappointment for me. तो अगर आपने मूवी देखी है तो कैसी लगी comment करके ज़रूर बताना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को शेयर करो। तो बस मिलते हैं अगले में, तब तक के लिए बाय बाय।